PCl5 के पांचों बंध एक समान नहीं होते हैं, क्योंकि हमने ये देखा कि PCl5 में जो तीन बंध हैं वो 120 अंश के होते हैं और जो दो बंध होते हैं वे 90 अंश के होते हैं। तो जो तीन बंध हैं वो इक्वेटोरियल होते हैं और जो दो बंध हैं वो एक्सियल होते हैं। तो ये माना जाता है कि एक्सियल बॉन्ड के लिए जो बॉन्ड लेंथ होता है वो अधिक होता है क्योंकि वहाँ पर प्रतिकर्षण अधिक होता है, जबकि इक्वेटोरियल बॉन्ड के लिए जो बॉन्ड लेंथ होता है वो कम होता है क्योंकि प्रतिकर्षण कम होता है। PCl5 ठोस अवस्था में पाया जाता है कुछ धनायन और ऋणायन के फॉर्म, फॉर्म में। PCl5 ठोस अवस्था में आयनिक यौगिक के रूप में पाया जाता है, जैसे PCl4 प्लस और PCl6 माइनस. तो यहाँ पर जो PCl4 प्लस है या हम कह सकते हैं टेट्राक्लोरोफॉस्फोनियम आयन, ये यहाँ पर धनायन है और चतुष्फल की संरचना को दर्शाता है, जबकि PCl6 माइनस जो है वो ऋण आयन है और इसका नाम होगा हेक्साक्लोरोफॉस्फेट फिफ्थ। तो ये भी एक आयन है और यहाँ पर यह अष्टफल की संरचना को दर्शाता है। तो PCl5 ठोस अवस्था में एक आयनिक ठोस की तरह या आयनिक यौगिक की तरह कार्य करता है। अब हम जानेंगे फास्फोरस के विभिन्न ऑक्सो अम्लों के बारे में। फास्फोरस विभिन्न प्रकार के ऑक्सीकरण अवस्था के साथ कई ऑक्सो अम्ल प्रदर्शित करते हैं। इसमें दो प्रकार की श्रेणी होती है, एक होती है फास्फोरस अम्लों की श्रेणी और एक होती है फास्फोरिक अम्लों की श्रेणी। तो एक एक करके हम जानेंगे कि फास्फोरस अम्लों की श्रेणी में कौन-कौन से यौगिक हैं और फास्फोरिक अम्ल की श्रेणी में कौन-कौन से यौगिक हैं। तो सबसे पहला है फास्फोरस अम्ल की श्रेणी में हाइपोफॉस्फोरस अम्ल, जिसका सूत्र है H3PO2, ऑक्सीकरण अवस्था फास्फोरस की प्लस वन। ऑर्थोफॉस्फोरस अम्ल, सूत्र H3PO3, ऑक्सीकरण अवस्था प्लस थ्री। पायरोफॉस्फोरस अम्ल H4P2O5, ऑक्सीकरण अवस्था फास्फोरस की प्लस थ्री। तो ये तीनों यहाँ पर फास्फोरस अम्ल की श्रेणी में आता है और तीनों में आप देखिए कि लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट है फास्फोरस की। अब हम देखेंगे फास्फोरस के अन्य ऑक्सो अम्ल जो कि फास्फोरिक अम्ल की श्रेणी में आता है। इसमें सबसे पहला होता है हाइपोफॉस्फोरिक अम्ल H4P2O6, जहां पर ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस फोर। ऑर्थोफॉस्फोरिक अम्ल ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फाइव और सूत्र है H3PO4। पायरोफॉस्फोरिक अम्ल H4P2O7, oxidation state phosphorus की प्लस फाइव। मेटाफॉस्फोरिक अम्ल जहां पर ऑक्सीडेशन स्टेट फास्फोरस की प्लस फाइव है और सूत्र है H4P2O7। मेटाफॉस्फोरिक अम्ल ये यहाँ पर त्रिलक के रूप में पाए जाते हैं या बहुलक के फॉर्म में पाए जाते हैं। तो HPO3 इसका बेसिक स्ट्रक्चर होता है और HPO3।
होल थ्राइस के रूप में भी इसे दर्शाया जाता है। इसमें जो फास्फोरस होता है वो plus five oxidation state show करता है। तो ये यहाँ पर हमने देखा कि फॉस्फोरिक अम्ल की श्रेणी में जितने भी यौगिक हैं ऑक्सो अम्ल के, उन सब में फास्फोरस की उच्च ऑक्सीकरण अवस्था पाई जाती है। फास्फोरस के विभिन्न ऑक्सो अम्लों को बनाने की कुछ विधियों को हम जानेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे H3PO2 या हाइपोफॉस्फोरस अम्ल किस प्रकार बनाया जाता है। हाइपोफॉस्फोरस अम्ल बनाने के लिए श्वेत फास्फोरस की क्रिया बेरियम हाइड्रोक्साइड से कराते हैं और इस स्थिति में इसका जल अपघटन किया जाता है। तो यहाँ पर बनता है पहले बेरियम हाइपोफॉस्फाइट और फॉस्फीन। ये बेरियम हाइपोफॉस्फाइट जब सल्फ्यूरिक अम्ल से क्रिया करता है तो प्राप्त होता है हाइपोफॉस्फोरस अम्ल। तो अब समीकरण देखिए, two P four plus three B A O H whole twice plus six H two O is equal to three B A H two P O two whole twice plus two P H three. तो यहाँ पर पहले बेरियम हाइपोफॉस्फाइट प्राप्त हुआ। बेरियम हाइपोफॉस्फाइट का जब H two S O four से रिएक्शन कराते हैं तो हमें हाइपोफॉस्फोरस अम्ल प्राप्त होता है। तो समीकरण होगा यहाँ पर B A H two P O two whole twice plus H two S O four is equal to B S O four यानी barium sulphate plus H three P O two. तो यहाँ टू बैलेंस करने के लिए लिखा जाएगा तो two H three P O two. तो इस प्रकार प्राप्त होता है हाइपोफॉस्फोरस अम्ल। अगला देखेंगे ऑर्थोफॉस्फोरस अम्ल। H three P O three बनाने के लिए फास्फोरस ट्राइऑक्साइड का जल अपघटन कराते हैं। तो फास्फोरस ट्राइऑक्साइड को यहाँ पर लिखा जा रहा है पी फोर ओ सिक्स के रूप में plus six H two O is equal to four H three P O three यहाँ पर बैलेंस करने पर प्राप्त हुआ है और H three P O three orthophosphorus अम्ल का सूत्र है। ऑर्थोफॉस्फोरस अम्ल बनाने के लिए सफ़ेद फास्फोरस का जब तुरंत जल अपघटन होता है तब भी ऑर्थोफॉस्फोरस अम्ल प्राप्त होता है यानी H three P O three प्राप्त होती है। यहाँ पर समीकरण होगा P C L three plus three H two O is equal to H three P O three plus three H C L. तो इस प्रकार हमने देखा कि आ, किस तरह से ऑर्थोफॉस्फोरस अम्ल हमें प्राप्त होता है। नेक्स्ट देखेंगे पायरोफॉस्फोरस अम्ल प्राप्त करने की विधि। पायरोफॉस्फोरस अम्ल का सूत्र होता है H four P two O five. तो जब कभी भी एच थ्री पी ओ थ्री यानी ऑर्थोफॉस्फोरस अम्ल की जब पी सी एल थ्री से क्रिया कराई जाएगी तो भी H four P two O five यानी पायरोफॉस्फोरस अम्ल प्राप्त होता है। तो इसके लिए समीकरण होगा H three P O three plus P C L three. जब हम इसे बैलेंस करेंगे तो five H three P O three plus PCl3 is equal to H4P2O5 यानी प्लस थ्री एच सी एल। तो इस तरह से भी हम H four P two O five प्राप्त कर सकते हैं, यानी कि पायरोफॉस्फोरस अम्ल प्राप्त कर सकते हैं। अगला है हाइपोफॉस्फोरिक अम्ल। हाइपोफॉस्फोरिक अम्ल को बनाने के लिए जो लाल फास्फोरस होता है और क्षारीय विलयन लेंगे और उसका फिर ऑक्सीकरण करते हैं। तो पहले इसका क्षारीय विलयन लेने पर जो बनता है उसके बाद उसका ऑक्सीडेशन कराते हैं तो प्राप्त होता है हाइपोफॉस्फोरिक अम्ल। तो P four plus four H two O is equal to, यहाँ क्षारीय माध्यम में क्रिया होगी तो प्राप्त होता है two H four P two O two is equal to, यहाँ फिर ऑक्सीडेशन कराएंगे इस कंपाउंड का और ऑक्सीकरण कराने पर यानी ऑक्सीजन से क्रिया कराने पर प्राप्त होता है हाइपोफॉस्फोरिक अम्ल H four P two O six. तो two H four P two O six hypophosphoric अम्ल प्राप्त हुआ। तो यहाँ पर जो लाल फास्फोरस है उसके क्षारीय विलयन से क्रिया कराने के बाद उसका ऑक्सीकरण कराते हैं तो प्राप्त होता है हाइपोफॉस्फोरिक अम्ल। अब पढ़ेंगे ऑर्थोफॉस्फोरिक अम्ल बनाने की विधि यानी H three P O four बनाने की विधि। तो जो फास्फोरस पेंटाऑक्साइड होता है तो उसे हम पी फोर ओ टेन के फॉर्म में लिखते हैं। फास्फोरस पेंटाऑक्साइड का जल अपघटन कराने पर, तो तुरंत जब इसका जल अपघटन होता है तो जल अपघटन कराने पर प्राप्त होगा पी फोर ओ टेन यानी फास्फोरस पेंटाऑक्साइड का जल अपघटन कराते हैं तो समीकरण होगा P four O ten plus six H two O is equal to four H three P O four. तो यहाँ पर प्राप्त हुआ ऑर्थोफॉस्फोरिक अम्ल। ऑर्थोफॉस्फोरिक अम्ल के द्वारा फिर हम पायरोफॉस्फोरिक अम्ल भी प्राप्त कर सकते हैं H four P two O seven. तो H four P two O seven जो है वो प्राप्त करने के लिए जो ऑर्थोफॉस्फोरिक अम्ल है यानी H three P O four है, इसको गर्म करते हैं लगभग 220 डिग्री सेंटीग्रेड पर। तो two H three P O four is equal to two twenty degree centigrade is equal to हमें प्राप्त होगा यहाँ पर पायरोफॉस्फोरिक अम्ल H four P two O seven plus H two O. तो पायरोफॉस्फोरिक अम्ल इस विधि के द्वारा प्राप्त किया जा सकता है। अगला पढ़ेंगे मेटाफॉस्फोरिक अम्ल। तो चूंकि मेटाफॉस्फोरिक अम्ल एक बहुलक के रूप में पाया जाता है तो इसको बनाने के लिए जो पायरोफॉस्फोरिक अम्ल होता है उसे रक्त तप्त गर्म किया जाता है। तो जब उसे रक्त तप्त गर्म किया जाता है तो मेटाफॉस्फोरिक अम्ल का जो स्मॉल यूनिट है वो प्राप्त होता है एच पी ओ थ्री और एच पी ओ थ्री।
प्राप्त होने के बाद उसका त्रिलक जो है वही कहलाता है मेटाफॉस्फोरिक अम्ल। तो यहाँ पर समीकरण होगा H4P2O7, रक्त तप्त गर्म करने पर 2HPO3 प्राप्त हुआ, यानी बेसिक स्ट्रक्चर जो मेटाफॉस्फोरिक अम्ल की वो प्राप्त हुई, प्लस H2O। Orthophosphorus अम्ल के द्वारा भी मेटाफॉस्फोरिक अम्ल प्राप्त किया जा सकता है। ऑर्थोफॉस्फोरस अम्ल अर्थात H3PO3, इसकी क्रिया जब ब्रोमीन से कराई जाती है तो H3PO3 plus bromine यानी Br2 is equal to HPO3 plus two H B R. तो जो ये HPO3 है या हम कहें कि मेटाफॉस्फोरिक अम्ल है, ये दो प्रकार से बहुलक बना सकते हैं। एक होता है साइक्लो ट्राईमेटाफॉस्फोरिक अम्ल और दूसरा होता है पॉलीमेटाफॉस्फोरिक अम्ल। दो प्रकार से बहुलक के रूप में ये पाए जाते हैं। पहली स्थिति है साइक्लोट्राईमेटाफॉस्फोरिक अम्ल और दूसरी स्थिति है पॉलीमेटाफॉस्फोरिक अम्ल। तो यहाँ पर HPO3 दो प्रकार से बहुलक के रूप में पाए जाते हैं। अब हम विभिन्न फास्फोरस के जो ऑक्सो अम्ल है उसकी संरचना को देखेंगे और उसकी संरचना के आधार पर उसकी क्षारकता का निर्धारण या अपचायक गुण का निर्धारण या असमानुपातन अभिक्रिया को समझने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे फास्फोरस अम्ल के जो सबसे पहले जो ऑक्सो अम्ल श्रेणी का जो सदस्य है सबसे पहला वो है हाइपोफॉस्फोरस अम्ल H3PO2, जहां पर ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस वन। तो हाइपोफॉस्फोरस अम्ल की जो संरचना है वो यहाँ पर P double bond O P H P H P O H. तो यहाँ पर आप देखिए कि P O P double bond O एक है, मतलब एक बॉन्ड जो है वो पी डबल बॉन्ड ओ का एक ही बॉन्ड है। पी एच पी एच के यहाँ पर दो बॉन्ड है, इसी तरह से पी ओ एच का एक ही बॉन्ड है। तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ों का निर्धारण हो सकता है। यहाँ पर जो पी एच पी एच है, मतलब पी और एच दोनों तरफ अगर देखें तो ये दो बॉन्ड हो गया, पी एच पी एच प्रकार का दो बॉन्ड हो गया, लेकिन यहाँ पर जो पी एच से डायरेक्ट एच अटैच है वो आयोनाइज नहीं होता है एच प्लस के रूप में। तो यहाँ पर आयनित होने वाले जो हाइड्रोजन है वो केवल वही हाइड्रोजन आयनित होते हैं जो ऑक्सीजन के साथ जुड़े होते हैं। तो यहाँ पर इस संरचना में देखिए ओ के साथ एक एच जुड़ा हुआ है और यही आयनित होता है। तो इसलिए जो हाइपोफॉस्फोरस अम्ल है वो एक क्षारकीय या मोनोबेसिक होता है। अब हम दूसरा देखेंगे ऑर्थोफॉस्फोरस अम्ल H3PO3।
H3PO3 की संरचना में P double bond O, P H, P O H और पी ओ एच। तो इस तरह से यहाँ पर देखिए आप कि P double bond O एक है और पी एच प्रकार का एक बॉन्ड है और पी ओ एच प्रकार के दो बॉन्ड हैं। तो यहाँ पर, अ, ओ से जुड़े हुए दो हाइड्रोजन हैं, तो दो आयोनाइज हो सकते हैं हाइड्रोजन आयन के फॉर्म में, तो ये द्विक्षारकीय होता है। और पी डबल बॉन्ड ओ जो ये बॉन्ड बनते हैं, प्रायः ये सभी, अ, जितने भी अभी हम देखेंगे ऑक्सो अम्ल फास्फोरस के, सभी में पी डबल बॉन्ड ओ और पी एच बॉन्ड ये रहता ही है, मतलब एक P double bond O bond और एक पी एच बॉन्ड प्रायः सभी में होगा। और जो ये पी डबल बॉन्ड ओ बनता है बॉन्ड, ये P pi P pi back bonding के कारण बनता है। पायरोफॉस्फोरस अम्ल H four P two O five, इसकी संरचना में आप देखिए कि पी ओ पी प्रकार का एक बॉन्ड है, P double bond O, P double bond O, P H, फिर पी ओ एच, फिर इधर से पी एच और पी ओ एच। तो यहाँ पर दो बॉन्ड जो है पी ओ एच का है, पी ओ एच के दो बॉन्ड है, पी एच प्रकार के दो बॉन्ड है और यहाँ पर पी ओ पी प्रकार का एक बॉन्ड है और पी डबल बॉन्ड ओ यहाँ पर दो हैं। तो आयोनाइज होने वाले जो हाइड्रोजन है वह यहाँ पर दो ही है, तो इसकी क्षारकता भी क्या होगी, द्विक्षारकीय, यानी यह द्विक्षारकीय अम्ल होगा। अगला देखेंगे हाइपोफॉस्फोरिक अम्ल। हाइपोफॉस्फोरिक अम्ल का सूत्र है H four P two O six. तो कुछ भिन्नता यहाँ भी है, देखिए पी पी बॉन्ड है, ये स्पेशल है यहाँ पर, यहाँ पी डायरेक्टली पी से जुड़ा हुआ है, पी और पी के बीच एक सिंगल बॉन्ड है। इसके बाद पी डबल बॉन्ड ओ और दूसरे के साथ भी पी डबल बॉन्ड ओ है, फिर पी ओ एच इधर एक हो गया और पी ओ एच इस तरफ और फिर से पी ओ एच और फिर से पी ओ एच। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि चार प्रकार से पी ओ एच बॉन्ड है, मतलब चार त-, जगह पर पी ओ एच बॉन्ड है। तो यहाँ आयोनाइज होने वाले जो हाइड्रोजन आयन है वो चार है, तो इसकी क्षारकता चतुर्क्षारकीय होगा, टेट्रा बेसिक एसिड होगा ये। तो इसलिए ये आयोनाइजेबल हाइड्रोजन है और यही आयोनाइजेबल हाइड्रोजन इसे चतुर्क्षारकीय बनाते हैं। अगला देखेंगे ऑर्थोफॉस्फोरिक अम्ल H three P O four. Orthophosphoric अम्ल में पी डबल बॉन्ड ओ और P O H, P O H, P O H, तो यहाँ तीन बॉन्ड हैं।
पी ओ एच प्रकार से तीन बंध है, तो तीन आयोनाइजेबल है यहाँ पर हाइड्रोजन, तो इसकी क्षारकता होगी त्रिक्षारकीय, क्योंकि तीन हाइड्रोजन आयोनाइज हो सकते हैं। अगला हम देखेंगे पायरोफॉस्फोरिक अम्ल। पायरोफॉस्फोरिक अम्ल का सूत्र है H four P two O seven. तो यहाँ पर भी P double bond O, P double bond O और बीच में ये ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ है, अर्थात यहाँ भी पी ओ पी प्रकार का बॉन्ड है और यहाँ चार ओ एच है, यानी इस पी से जुड़े हुए पी ओ एच प्रकार के चार बॉन्ड है, P O H, P O H, P O H और पी ओ एच। तो चार हाइड्रोजन है जो कि आयोनाइज हो सकते हैं। तो यहाँ पर क्षारकता होगी चतुर्क्षारकीय, तो टेट्राबेसिक इसका टाइप होगा। अगला हम देखेंगे H P O three whole thrice. तो H P O three whole thrice चूंकि यह बहुलक के रूप में होता है, तो यहाँ पर तीन जो इसके मॉलिक्यूल हैं वो आपस में बहुलीकृत अवस्था में रहते हैं। तो यहाँ पर पी ओ जो बॉन्ड है, पी डबल बॉन्ड ओ जो स्ट्रक्चर है वो यहाँ पर तीन है, पी ओ एच प्रकार के बॉन्ड भी तीन है और पी ओ पी प्रकार के बॉन्ड भी तीन होते हैं। तो सभी स्ट्रक्चर में आपने यही देखा कि पी डबल बॉन्ड ओ होता ही है, जो कि P pi P pi back bonding के कारण होगा, और पी एच बॉन्ड होता ही है। तो पी और एच का बॉन्ड यहाँ पर सभी में प्रायः देखा गया और केवल वही हाइड्रोजन आयोनाइज होता है जो ऑक्सीजन से जुड़ा होता है। तो इसलिए क्षारकता को हम आयोनाइज होने वाले हाइड्रोजन के आधार पर काउंट करते हैं। तो इसकी संरचना को जब आप बनाएंगे तो इसके आधार पर आप इसकी क्षारकता को अच्छी तरह से समझकर एक्सप्लेन कर सकते हैं। यहाँ पर हम जानेंगे कि अपचायक गुण वाले जो ऑक्सो अम्ल हैं वो कौन-कौन से हैं। तो जो हाइपोफॉस्फोरस अम्ल होता है H three P O two, वह एक प्रबल अपचायक होता है, एक अच्छा अपचायक माना जाता है। तो H three P O two जो है वह सिल्वर नाइट्रेट के लवण को सिल्वर में अपचयित कर देता है। तो समीकरण होगा four A G N O three plus two H two O plus H three P O two is equal to four A G plus four H N O three plus H three P O four. तो यहाँ पर ये जो सिल्वर का लवण है, सिल्वर नाइट्रेट, उसको या सिल्वर में अपचयित करता है। इसी तरह से यह जो हाइपोफॉस्फोरस अम्ल है ये एक अच्छा अपचायक होने के कारण जो बेंजीन डाइएजोनियम लवण है उसे बेंजीन में अपचयित कर देता है। तो यहाँ बेंजीन डाइएजोनियम लवण बेंजीन, फिर यहाँ C six H five N two C L है plus H three P O two यानी हाइपोफॉस्फोरस अम्ल प्लस एच टू ओ से बनता है benzene plus N two plus H three P O three plus H C L. तो इस प्रकार यहाँ इसके अपचायक गुण को हम इन समीकरणों की सहायता से समझ सकते हैं।
यहाँ पर हम असमानुपातन अभिक्रिया को भी समझेंगे। प्रायः प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट वाले जो ऑक्सो अम्ल होते हैं वो अपने से कम ऑक्सीकरण अवस्था वाले यौगिक और अपने से अधिक ऑक्सीकरण अवस्था वाले यौगिक में अपचयित और ऑक्सीकृत हो सकते हैं। तो जो हाइपोफॉस्फोरस अम्ल है या ऑर्थोफॉस्फोरस अम्ल है उसमें असमानुपातन अभिक्रिया को हम समझेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे H3PO2 यानी हाइपोफॉस्फोरस अम्ल। तो हाइपोफॉस्फोरस अम्ल जब अपचयन होता है इसका, तो अपचयन की क्रिया होने पर ये अपने से कम ऑक्सीकरण अवस्था वाले यौगिक बनाते हैं फास्फोरस के, तो PH3। तो PH3 में फास्फोरस की जो ऑक्सीकरण अवस्था है वो माइनस थ्री है और H3PO2 में जो फास्फोरस की ऑक्सीकरण अवस्था है वो प्लस वन है। इसके बाद इसका जब ऑक्सीकरण होता है तो ये H3PO4 बनाते हैं, मतलब ऑर्थोफॉस्फोरिक अम्ल बनाते हैं, जहां पर फास्फोरस का जो ऑक्सीकरण अवस्था है वो है प्लस फाइव। ऑर्थोफॉस्फोरस अम्ल में भी असमानुपातन अभिक्रिया को देखेंगे। H3PO3 जो ऑर्थोफॉस्फोरस अम्ल है उसका जो ऑक्सीडेशन स्टेट होता है वो है प्लस थ्री, तो ये प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है और अपने से कम जो ऑक्सीकरण अवस्था दर्शाने वाले यौगिक में यह परिवर्तित हो रहा है, अपचयन हो रहा है यहाँ पर, तो PH3 बना और H3PO4 बना, यानी ऑर्थोफॉस्फोरिक अम्ल बना। तो जब प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट है फास्फोरस की H3PO3 में, यानी ऑर्थोफॉस्फोरस अम्ल में, उससे वो अपने से कम ऑक्सीडेशन स्टेट वाले यौगिक तक पहुंच रहा है और यहाँ पर अपचयन की क्रिया हो रही है और अपने से अधिक ऑक्सीकरण अवस्था तक पहुंच रहा है तो ऑक्सीकरण की क्रिया हो रही है। तो H3PO4 में P की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फाइव होती है। तो यहाँ पर ये जो प्रवृत्ति है इन ऑक्सो अम्लों की असमानुपातन क्रिया की है, यहाँ पर वह अपने से कम और अपने से अधिक ऑक्सीडेशन स्टेट वाले फास्फोरस के विभिन्न यौगिकों में परिवर्तित हो सकते हैं।
समूह पंद्रह से संबंधित प्रश्न। नाइट्रोजन द्विपरमाणुक अणु के रूप में पाया जाता है तथा फास्फोरस P4 के रूप में पाया जाता है, ऐसा क्यों? नाइट्रोजन का आकार छोटा होता है, विद्युत ऋणात्मकता प्रबल है, इसलिए ये पी पाई पी पाई बहुबंध बनाते हैं। नाइट्रोजन अपने ही परमाणु के साथ त्रिआबंध बनाता है। फास्फोरस परमाणु का आकार नाइट्रोजन से बड़ा होता है एवं इसकी विद्युत ऋणात्मकता नाइट्रोजन से कम होती है, अतः पी पाई पी पाई आबंध बनाने की क्षमता कम होती है। इसलिए फास्फोरस एवं फास्फोरस परमाणु के मध्य एकल बंध बनते हैं, अतः यह P4 के रूप में होता है। अगला प्रश्न है, R3PO पाया जाता है जबकि R3NO नहीं, ऐसा क्यों? नाइट्रोजन ऑक्सीजन के साथ डी पाई पी पाई बंध नहीं बनाता क्योंकि नाइट्रोजन में डी ऑर्बिटल अनुपस्थित होते हैं, इसलिए संयोजकता तीन तक सीमित है, परंतु R3NO में नाइट्रोजन की संयोजकता पाँच होनी चाहिए, इसकी संयोजकता चार होती है, जबकि फास्फोरस की संयोजकता कोश में रिक्त डी ऑर्बिटल प्रेजेंट होता है, इसलिए फास्फोरस डी पाई पी पाई अतिव्यापन द्वारा R3PO बन, बना पाता है, जिससे फास्फोरस की संयोजकता पाँच होती है। अगला प्रश्न है, ट्राई हैलाइडों की अपेक्षा पेंटाहेलाइड अधिक सहसंयोजी क्यों होते हैं? केंद्रीय परमाणु की जितनी अधिक धनात्मक ऑक्सीकरण अवस्था होती है उसकी ध्रुवण क्षमता उतनी ही अधिक होती है। यानी जितना छोटा परमाणु होता है तो धनात्मक परमाणु छोटे आकार का होता है तो उसकी ध्रुवण क्षमता उतनी ही अधिक होती है, जिसके कारण केंद्रीय परमाणु और हैलोजन परमाणु के मध्य बनने वाले बंध का जो सहसंयोजी लक्षण है वो बढ़ जाता है। इसलिए पेंटाहेलाइड में केंद्रीय परमाणु प्लस फाइव ऑक्सीकरण अवस्था में है, जबकि ट्राईहेलाइड में यह प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में होती है। अतः ट्राईहेलाइड की अपेक्षा पेंटाहेलाइड अधिक सहसंयोजी होते हैं। अगला प्रश्न, PH3 से PH4 plus का आबंध कोण अधिक होता है क्यों? PH3 में PH3 एवं PH4 plus में फास्फोरस की जो संकरण अवस्था है वह sp3 है। PH4 plus ion में चारों ओर उपस्थित जो कक्षक है वे आबंधित होते हैं यानी बॉन्डिंग होते हैं, जबकि PH3 में फास्फोरस पर एक इलेक्ट्रॉन युग्म उपस्थित होता है जो कोण के मान को प्रतिकर्षण के कारण कम करते हैं। अतः यहाँ पर जो बंध कोण का मान है PH3 में वो 109 डिग्री 28 मिनट से घट जाता है। क्या PCl5 ऑक्सीकारक और अपचायक की तरह कार्य करते हैं? PCl5 में फास्फोरस की ऑक्सीकरण संख्या प्लस फाइव है जो अधिकतम होती है, यह इसे और ज़्यादा नहीं बढ़ा पाते हैं। PCl5 अपचायक का कार्य नहीं कर सकते, परंतु यह अपनी ऑक्सीकरण संख्या प्लस फाइव से घटाकर प्लस थ्री कर सकते हैं, अर्थात यह ऑक्सीकारक की तरह कार्य कर सकते हैं। जैसे हम एक उदाहरण लेंगे, सिल्वर के साथ जब PCl5 की क्रिया होती है तो silver halide plus phosphorus trichloride बनता है। यहाँ पर PCl5 एक ऑक्सीकारक की तरह कार्य करता है, अर्थात PCl5 के फास्फोरस का ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फाइव है, जबकि PCl3 में फास्फोरस का ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री है। इसी प्रकार टिन के साथ क्रिया करते समय PCl5 ऑक्सीकारक की तरह कार्य करता है। यहाँ भी PCl5 के P में प्लस फाइव ऑक्सीडेशन स्टेट है, जबकि PCl3 में P में प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट होती है। अगला प्रश्न है, NO2 द्वितीयीकृत क्यों होती है, यानी डाइमराइज क्यों होती है? NO2 में जो संयोजी इलेक्ट्रॉन है वह विषम संख्या में होते हैं, यानी ऑड इलेक्ट्रॉन होते हैं। यह विषम इलेक्ट्रॉन अणु की तरह व्यवहार करती है और द्वितीयीकृत होने पर यह एक स्थायी NO2 में संयोजी इलेक्ट्रॉन विषम संख्या में होते हैं। यह विषम इलेक्ट्रॉन अणु की तरह कार्य करता है। द्वितीयीकृत होने पर यानी डाइमराइज होने पर यह एक स्थायी N2O4 dinitrogen tetraoxide अणु में परिवर्तित होता है, जिसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या सम है। अतः NO2 द्वितीयीकृत होकर अधिक स्थायी संरचना N2O4 बनाती है, जिसमें 2NO2 is equal to N2O4। PCl3 नमी में धूम्र क्यों देते हैं? नमी की उपस्थिति में जब PCl3 जल अपघटित होते हैं तो HCl का धूम्र बनता है और इस HCl के कारण ही धूम्र उत्पन्न होता है। तो PCl3 plus three H two O is equal to H three P O three plus three H C L. समझाइए कि क्यों लगभग एक समान विद्युत ऋणात्मकता होने के पश्चात भी नाइट्रोजन हाइड्रोजन आबंध निर्मित करता है जबकि क्लोरीन नहीं। ऑक्सीजन परमाणु में केवल दो कक्षक होते हैं, one S two, two S two, two P four, जबकि क्लोरीन में तीन कक्षक होते हैं, one S two, two S two, two P six, three S two, three P five. अतः ऑक्सीजन परमाणु का आकार छोटा होता है और हाइड्रोजन बंध बनाने के लिए यह शर्त होती है कि हाइड्रोजन जिस परमाणु के साथ भी बंध बनाएगा वहाँ उसका आकार छोटा होना चाहिए। छोटा आकार हाइड्रोजन बंध बनने में सहायक होता है। अतः ऑक्सीजन हाइड्रोजन से बंध बनाकर हाइड्रोजन बंध बनाता है, जबकि क्लोरीन बंध नहीं बनाते हैं। N2O वायु की अपेक्षा जलने में अधिक सहायक होती है क्यों? N2O शीघ्रता से विघटित होकर ऑक्सीजन मुक्त करती है, अतः यह जलने में अधिक सहायक होती है। 2N2O is equal to two N two plus O two, यहाँ N2O में 33.3% ऑक्सीजन है, तो यह वायु की अपेक्षा जलने में अधिक सहायक होती है।